नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel Mindspark Motivational पर। आज की वीडियो में क्षेत्रफल, परिमाप और आयतन से संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। प्रश्न है, एक आयताकार भूखंड जिसकी भुजाएँ या बीमाएँ जिसको कहें वो दे रखे हैं सौ मीटर और अस्सी मीटर। इस आयताकार भूखंड के चारों ओर तीन बार बाड़ लगाना है तो कितना तार लगेगा ये ज्ञात करना है। दोस्तों भूखंड है आयताकार और चारों ओर बाड़ लगाना है तो इसका मतलब ये है कि हमें परिमाप ज्ञात करना है, लेकिन तीन बार लगाना है। तो सर्वप्रथम हम पहले परिमाप ज्ञात करेंगे। परिमाप बराबर होता है आयत का परिमाप, आयत का परिमाप, क्योंकि भूखंड आयताकार है, दो गुणा लंबाई धन चौड़ाई एल धन बी। तो लंबाई दे रखी है सौ मीटर और चौड़ाई दे रखी है अस्सी मीटर, दोनों को जोड़ेंगे तो ये हो गया एक सौ अस्सी मीटर गुणा दो अर्थात तीन सौ साठ मीटर। अगर एक ही बार तार लगाने की बात पूछी होती तो ऑप्शन नंबर तो तीन इसका राइट आंसर होता, लेकिन यहाँ पर लगाना है बार तीन बार, अर्थात वही परिमाप तीन बार उस पर वायर लगाना है तो उसका परिमाप जो तार की लंबाई होगी, तार की लंबाई यदि एक बार लगाने में तीन सौ साठ आता है तो तीन बार लगाना है तो तीन गुणा तीन सौ साठ मीटर अर्थात एक हज़ार अस्सी मीटर, तो इतनी तार की लंबाई लगेगी। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर है। लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, एक बक्से का आयतन क्या होगा यदि उसके किनारे की लंबाई तीन मीटर हो। अब एक ही किनारे का लंबाई की मीटर की बात कर रहे हैं, उसमें ये नहीं पूछा है कि आय जो बक्सा है वो आयताकार घनाभ के आकार का है कि घन के आकार। अब एक ही अगर यूनिट दे रखी है, एक ही बीमा दे रखी है, तो हम ये मान के चलेंगे कि वो घनाकार होगा। तो बक्से का आयतन घनाभ के आकार का है तो भुजा की घात तीन, भुजा की घात तीन अर्थात यह आ जाएगा तीन मीटर की घात तीन, तो तीन की घात तीन का मतलब तीन तीन नौ तीन सत्ताईस घन मीटर, मीटर की घात तीन। तो ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर है। लेते नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर तीन है, एक वर्ग का क्षेत्रफल निकालें जिसका परिमाप दिया हुआ है अड़तालीस मीटर। यहाँ पर दिया है परिमाप और निकालना है क्षेत्रफल। तो सबसे पहले हमें ज्ञात क्या है, वर्ग का परिमाप। वर्ग का परिमाप अर्थात परिमाप होता है चार गुणा भुजा। परिमाप दे रखा अड़तालीस, फोर्टी एट मीटर बराबर चार गुणा भुजा। तो भुजा बराबर चार से भाग दे देंगे अड़तालीस में, अड़तालीस बट्टे चार मीटर अर्थात बारह को अड़तालीस तो बारह मीटर भुजा निकल गई। अब निकालना है क्षेत्रफल। तो वर्ग का क्षेत्रफल भुजा गुणा भुजा यानी भुजा का वर्ग। तो वर्ग का क्षेत्रफल के लिए आ जाता है भुजा का वर्ग अर्थात बारह मीटर का वर्ग, बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस, मीटर का वर्ग मीटर स्क्वायर। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर है। लेते next question. Question number four है, नीचे दी गई आकृति में एक आयत A B C D, A B C D जिसमें ए बी की लंबाई दे रखी है, ए बी की लंबाई ज्ञात करनी है, कितनी लंबाई होगी, यानी ए बी का मान ज्ञात करना है। अब आयत के आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, ये छः सेंटीमीटर है तो ये भी छः सेंटीमीटर है, लेकिन विकर्ण दे रखा है तो हमें डी सी का मान ज्ञात करना है। ए बी किसके बराबर होगा, डी सी के बराबर, लेकिन यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बनता है तो विकर्ण इसको दो समकोण त्रिभुजों में विभक्त करता है, तो समकोण त्रिभुज बन गया ए डी सी। तो समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय से हम सूत्र लगाएंगे, क्योंकि त्रिभुज ए डी सी में कोण डी बराबर नब्बे अंश होगा, तब पाइथागोरस प्रमेय से इस प्रमेय का प्रयोग करेंगे। तो पाइथागोरस प्रमेय होता है कर्ण ए सी का वर्ग बराबर आधार डी सी स्क्वायर प्लस लंब ए डी स्क्वायर। तो ए सी का मान दे रखा है सौ से दस सेंटीमीटर, इसका वर्ग करेंगे, डी सी ज्ञात करना है और ए डी का मान दे रखा है छः सेंटीमीटर, तो दस का वर्ग सौ सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर डी सी स्क्वायर धन इसका मान छः छः छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो डी सी का मान निकालना है तो वर्गमूल सौ ऋण छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, अर्थात ये आ गया घटा करके चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर, तो इसका वर्गमूल निकालेंगे तो आठ सेंटीमीटर। तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। तो ए बी की लंबाई कितनी होगी? आठ सेंटीमीटर, जो डी, क्योंकि ये आयताकार है तो ए बी किसके बराबर होगा? डी सी के बराबर होगा, क्योंकि आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं। लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन फाइव है, एक हॉल की बीमाएँ दे रखे हैं बीस मीटर गुणा बारह मीटर, चार मीटर भुजा वाली वर्गाकार टाइलों की संख्या जिनमें फर्श पाटा जा सके, यानी फर्श को पाटना है तो कितने टाइलें लगेंगी, जबकि उसकी बीमाएँ दे रखी है हॉल की। तो पहले हम फर्श का क्षेत्रफल निकालेंगे। फर्श का क्षेत्रफल, फर्श का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई बीस मीटर गुणा बारह मीटर, अर्थात दो सौ चालीस मीटर स्क्वायर। और टाइल है, टाइल का क्षेत्रफल यानी वर्गाकार टाइल है, तो एक टाइल का क्षेत्रफल, टाइल का क्षेत्रफल होगा भुजा का वर्ग, अर्थात चार मीटर गुणा चार मीटर, तो यह आ जाएगा सोलह वर्ग मीटर। इसलिए टाइलों की संख्या पूरे फर्श में एक टाइल की क्षेत्रफल से भाग दे देंगे तो हमें पता लग जाएगा कितने टाइलें लगेंगी। दो सौ चालीस वर्ग मीटर बट्टे सोलह वर्ग मीटर, वर्ग मीटर वर्ग मीटर कटा, सोलह से भाग देंगे तो ये आ जाएगा पंद्रह बार, तो इसका मान आ जाएगा पंद्रह टाइलें लगेंगे। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक वर्गाकार पार्क की भुजा सौ मीटर है तो पार्क का यहाँ पर क्षेत्रफल ज्ञात करना है, परिमाप ज्ञात करना है और क्षेत्रफल भुजा दे रखी है इसकी। देखते हैं, भुजा दिया है सौ मीटर, परिमाप निकालना है पार्क का परिमाप, क्योंकि पार्क वर्गाकार है तो चार गुणा भुजा अर्थात चार गुणा सौ मीटर, तो यह जाएगा चार सौ मीटर। आसान सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। लेते नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, यदि एक वर्ग की भुजा दोगुनी कर दी जाए तो उसका परिमाप क्या होगा? उसका परिमाप क्या होगा? मान लो वर्ग की जो भुजा है वो ए इकाई है, या मीटर या सेंटीमीटर, तो इसको हम इकाई लेंगे। तो वर्ग की भुजा बराबर ए इकाई। अब है वर्ग का परिमाप निकालें तो चार गुणा भुजा, तो चार गुणा ए इकाई अर्थात ये बन जाएगा फोर ए इकाई। अब ये कहा है कि वर्ग की नई भुजा है, प्रत्येक भुजा दुगुनी कर दी जाए, तो नई भुजा क्या हो जाएगी? वर्ग, ये तो पूर्व भुजा थी मूल वाली, वर्ग की नई भुजा प्रश्न अनुसार दुगुना करना है तो दो ए हो जाएगी। तो परिमाप कितना होगा? चार गुणा भुजा, चार गुणा दो ए अर्थात आठ ए इकाई। अब देखेंगे हम मूल मान से कितना चेंज है। मूल मान था चार ए, अब यहाँ निकल रहा आठ ए, तो पहले वाले का दो गुना, तो इसको लिख सकते हैं दो गुणा चार ए अर्थात दो गुना। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर है। लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक वर्गाकार पार्क जिसका परिमाप बहत्तर मीटर है का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हमें क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए भुजा की जरूरत पड़ेगी। भुजा निकलेगा परिमाप से, तो परिमाप बराबर चार गुणा भुजा, तो देखा बहत्तर मीटर, तो भुजा आ जाएगी चार से इसमें भाग दे देंगे अठारह मीटर भाग देने पर। अब निकालना है क्षेत्रफल, तो भुजा का वर्ग, इसलिए पार्क का क्षेत्रफल, पार्क का क्षेत्रफल हो जाएगा भुजा का वर्ग अर्थात अठारह मीटर का वर्ग, तो यह आ जाएगा अठारह का वर्ग होता है तीन सौ चौबीस metre square. Option number four इसका राइट आंसर है। तो ये थे आठ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आज की वीडियो में मैंने संकलित किया था। अगले वीडियो में भी इसी प्रकार के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल करूंगा जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण रहेंगी। तो ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा अपनी राय ज़रूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.